स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे power from different time zone के बारे में, यानी कि रिन्यूएबल का सबसे बड़ा लिमिटेशन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो आइए समझते हैं। तो Problem क्या है? Problem है कि रिन्यूएबल एनर्जी सस्ता है, ये बात में कोई डिस्कशन नहीं। ऑलमोस्ट हर देश के लिए आज के टाइम में रिन्यूएबल में कूदना ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है कंपेयर टू किसी भी और से, चाहे वो कोल ही हो, न्यूक्लियर ही हो, कुछ भी हो, रिन्यूएबल सबसे सस्ता होता है। तो ये है, लेकिन उसमें एक ट्विस्ट है, वो एक बहुत खतरनाक ट्विस्ट है कि इसकी अवेलेबिलिटी बहुत ख़राब होती है। अवेलेबिलिटी का मतलब है जब भी आप कोई पावर प्लांट बनाते हैं उसकी अवेलेबिलिटी कोशिश की जाती है कि हंड्रेड परसेंट के आसपास हो। जैसे कि अगर आप एक बड़ा कोल पावर प्लांट बना रहे हैं तो ऐसा किया जाएगा कि उसमें दो यूनिट हो और या चार यूनिट हो, एक एक करके मेंटेनेंस किया जाए, यानी कभी भी आपका पूरा पावर प्लांट बंद ना हो, तो उस सबको कहा जाता है हाई अवेलेबिलिटी पावर प्लांट। और हर चीज़ में हम लोग कोशिश करते हैं हाई अवेलेबिलिटी रहे। डैम्स में भी वो ऐसा ही किया जाता है कि मतलब एक स्लूस गेट को बंद करके एक टर्बाइन पे मेंटेनेंस करते हैं, फिर उसको चालू करते हैं, फिर दूसरे पे करते हैं। कभी भी पूरा एक साथ बंद करना मतलब कर सकते हैं अगर ज़रूरत हो गया, इमरजेंसी हो या कुछ हो, लेकिन जनरली नहीं किया जाता। अवेलेबिलिटी हाई रखते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग को एनर्जी चाहिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, और जब जो रिक्वायरमेंट हो रहा है उसके हिसाब से एनर्जी आ जानी चाहिए। तो ये एक समस्या बन जाता है और इसका सबसे बड़ा असर ये होता है कि सस्ता यूजलेस हो जाता है, क्योंकि हर लोग अब आप सोचते होंगे ना कि जब सोलर सस्ता है तो हम लोग अभी भी कोल पावर प्लांट क्यों बना रहे हैं, अभी भी आ, ये खासतौर पे न्यूक्लियर पावर प्लांट इंडिया एक तो बहुत बड़ा बना रहा है, तो इसका ज़रूरत क्या? बात वही समझिए, सस्ता का कोई मतलब नहीं है अगर रिलायबिलिटी नहीं है उसमें, वो यूजलेस हो जाता है। कि मान लीजिए सर ये सोलर बहुत बढ़िया है सर, रात को हम लोग का मान लीजिए हॉस्पिटल में काफ़ी रेट बढ़ जा रहा है, हॉस्पिटल में काफ़ी एनर्जी कंजम्पशन है ही नहीं सर, बिजली नहीं है, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। तो ये एक बहुत सीरियस समस्या बन जाता है। और ये समझिए हर रिन्यूएबल के साथ है, चाहे वो विंड हो चाहे सोलर हो। विंड के साथ अलग वेरिएशन में होता है लेकिन होता ज़रूर, और सोलर तो सीधा सीधा रात को बोलता है सर हमसे ना हो पावे। तो ये एक सीरियस समस्या बन जाता है, इसको एकदम डिस्कशन नहीं करना। और यही कारण से हम लोग पूरी तरह से रिन्यूएबल पर नहीं चलते, जबकि रिन्यूएबल कॉस्ट कॉम्पिटिटिव कब का हो चुका है, दो हज़ार पंद्रह में कहा जाता है कि कॉस्ट कॉम्पिटिटिव हो गया था। तो ये समस्या है। तो इसका समाधान क्या है? समाधान है कि आपको ये समझना होगा, धरती को देखिए, ना कि सिर्फ अपने देश को छोड़ के थोड़ा धरती देखिए। तो धरती में आपको क्या दिखेगा? धरती में दिखेगा कुछ भी हो जाए फिफ्टी परसेंट में तो हमेशा सन रहता ही है, कुछ भी हो जाए twenty four into seven into three sixty five fifty percent में धूप रहता ही है। यानी कि अगर आप दो पावर प्लांट बनाते हैं या तीन या चार बनाते हैं तो हमेशा सन किसी ना किसी एक पावर प्लांट पे चलता रहेगा, तो अवेलेबिलिटी मिल जाएगी। अगर आप आ, मतलब बड़े दूरी में टाइम जोन्स में दूर चले गए तो आपको हमेशा सन मिलेगा। इसीलिए कहा जाता था ब्रिटिश एम्पायर को कि सन नेवर सेट्स। तो वही वाली लॉजिक पे हम लोग को वापस आना है। और ये समझिए हवा के बारे में फिर होगा ना कि विंड चलता है, विंड हमेशा चलता रहता है पूरा प्लेनेट में। प्लेनेट जब तक घूम रहा है तब तक उसमें विंड रहेगा, जब तक सन उसमें एनर्जी डाल रहा है और वैक्यूम कोल्ड है, एनर्जी ट्रांसफर होता रहेगा। कॉन्सिक्वेंस हवा चलेगा ही, कहाँ चल रहा है स्पीड कम बेसी हो सकता है लेकिन वो हमेशा चलता है। आपको बस अलग अलग जगह पे फार्म्स लगाने, एक जगह के भरोसे आप नहीं रह सकते।
तो ये एक सीरियस समस्या बना रहा है। अगर आप डिस्टेंट पॉइंट को कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि जितने टाइम जोन्स आप धप्पा मार पाए उतना भला होगा। इंडिया के मामले में इंडिया थोड़ा सा टाइम जोन हम लोग समझिए आधा घंटा कहा जाता है कि एक छोर से दूसरे छोर में आधा घंटा है। यूएस काफ़ी बड़ा है, वो तीन टाइम जोन टपता है। चाइना बहुत ज़्यादा चौड़ा है, वो चार टाइम जोन टपता है। रशिया के बारे में बात ही क्या करें। तो जब तक आप ये कर सकते हैं कि खूब सारा टाइम जोन कूद पाते हैं तो आपको हमेशा एनर्जी मिलने वाली है। यही हम लोग को सॉल्व करना है कि अगर हम लोग ऐसा कर पाते हैं कि खूब दूर तक जा पा रहे हैं और खूब सारा इंटरकनेक्ट कर देते हैं ग्रिड्स को, तो हम लोग का जो एनर्जी स्टोरेज के पीछे भाग रहे हैं, एनर्जी स्टोरेज किया जा सकता है। Pumped close loop pumped hydro इकलौता सिस्टम है जो आपको गीगावाट्स ऑफ आवर का कैपेसिटी देता है, लेकिन वो फ्री थोड़ी होता है, बनाना पड़ता है, महँगा होता है और हर कोई उतना इन्वेस्टमेंट नहीं डालना चाहेगा, हर देश उतना बड़ा डेट नहीं उठाना चाहिए। तो अगर हम इंटरकनेक्ट का इस्तेमाल कर पाते हैं दो टाइम जोन में, तो कितना एनर्जी स्टोरेज चाहिए उसका रिक्वायरमेंट घट जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और वही समझिए कि जैसे जैसे हम लोग और रिन्यूएबल्स पे और कूद रहे हैं, ये हम लोग को बहुत बड़ा समस्या सॉल्व करेगा। तब ये एक्चुअली ऐसा करेगा, ओ बिजली एक्चुअली सस्ती हो गई। क्यों सस्ती हो गई? सब कोई मतलब ओवर प्रोडक्शन कर रहा है और सब बस सेल करते जा रहे हैं एक दूसरे को कि भैया आज हमारे दिन में ओवर प्रोडक्शन हो रहा है, जैसे शाम होने इंडिया का कंजम्पशन बढ़ेगा, जो हमारे से आगे टाइम जोन में उनका धूप आ रहा होगा, भैया ले लो आप बिजली सर, हमारा ओवर प्रोडक्शन हो रहा है। तो हम लोग एक्चुअली ऐसा कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में लॉन्ग टर्म तक में कि आराम से इंसानियत को बम बम बिजली मिलेगी और बम बम सस्ता बिजली मिलेगा। तो ये इसका समाधान है। तो समाधान का Engineering को समझते हैं, मैं हमेशा बोलता हूँ फिजिक्स, Engineering, इकोनॉमिक्स। तो फिजिक्स को समझते हैं। तो Engineering में सबसे बड़ा चीज़ हम लोग को चाहिए ultra high voltage direct current. Ultra high voltage direct current का मतलब होता है यानी कि 800 के वी डी सी के बारे में बात कर रहे हैं। मत पूछिए कि वो 800 के क्यों है, मुझे भी नहीं समझ आता। वो 1000 पे होना चाहिए ना। हाई वोल्टेज होता है, फिर अल्ट्रा हाई वोल्टेज होता है, तो अल्ट्रा 1000 पे होना चाहिए था, नहीं है। लेकिन है अल्ट्रा हाई वोल्टेज का मतलब है 800 के वी. इंडिया में है दो तीन ठो डी सी लिंक्स। तो ऐसा क्यों हम लोग को डीसी लिंक क्यों चाहिए? डीसी लिंक इसलिए चाहिए कि उसमें डिस्टेंस लिमिट नहीं होता, यानी कि एसी को बहुत दूर आप नहीं भेज सकते। डीसी को आप जितना दूर भेजना है भेजिए, पूरा प्लानट में चक्कर कटाना कटाइए, वो काट सकता है। और लॉस, कितना लॉस होता है वो भी कम होता है, 50% ही लॉस होता है कंपेयर टू एसी। तो एसी आपका 6% एनर्जी स्वाहा कर देगा 1000 किलोमीटर में, वहीं पे अगर डीसी में भेज रहे हैं और ठीक से बनाया गया तो वो सिर्फ 3% लॉस करता है। इसीलिए कहा जाता है 50% कम लॉस होता है। और ये दूरी आप जैसे बढ़ाते चले जाओगे, जैसे कि मान लीजिए आप बात कर रहे हो 100 किलोमीटर में, सब लोग बोलेंगे शांति से एसी करो, 200 किलोमीटर शांति से एसी करो, 500 किलोमीटर लोग बोलेंगे कि पावर कितना भेज रहे हो, पावर कम भेज रहे हो, ये कर रहे हो, कर रहे हो, ठीक है। आप जैसे ही 1000 किलोमीटर छू रहे हैं बोले शांति से डीसी करो। समुद्र के नीचे से जा रहे हैं, चुपचाप से डीसी डालो, क्योंकि कैपेसिटेंस लॉस पानी के नीचे से जाने में, यानी कि समझिए कि जितनी बार भी आप फील्ड चेंज कर रहे हैं, वो जो कंडक्टर है वो कैपेसिटर का एक प्लेट जैसा बिहेव कर रहा है और पानी बहुत गंदा डाइलेक्ट्रिक जैसा बिहेव कर रहा है, वो बहुत एनर्जी चूसता है और उससे केबल हीट होने लगता है। कॉन्सिक्वेंस जो केबल आराम से आ, मतलब ज़मीन के ऊपर रखे रहिए या हवा में लटकाइए, आराम से वो आ, मतलब 25 साल चलेगा, वो पानी के नीचे डाल दिए, कैपेसिटेंस लॉस इतना ओवर हीट होगा, या तो एनर्जी आपको उससे कम भेजना होगा, या तो तार समझ लीजिए बहुत जल्दी करोड़ कर जाएगा ओवर हीट करके।
तो एक सीरियस समस्या बना देता है, इसीलिए हम लोग को डीसी यूज़ करना पड़ता है। और डीसी में ये फ़ायदा होता है स्किन इफेक्ट नहीं होता, यानी कि कोर का जितना भी कंडक्टर्स हैं वो सारा यूज़ हो जाता है। एसी आप भेजोगे कोर यूज़ नहीं होगा, कैपेसिटेंस लॉस नहीं, नहीं होता है डीसी में। वही ये दो बड़ा इफेक्ट है जिस कारण से हम लोग बहुत दूर डीसी में भेज सकते हैं। हाई पावर कन्वर्टर स्टेशन चाहिए, यहाँ पे हम लोग मेगावाट का बात नहीं करें, गीगावाट से नीचे उतरना ही नहीं है। इंडिया में भी जो जो बन चुके हैं उसमें कई सारे हैं जो छः गीगावाट के हैं, आठ गीगावाट के हैं, इंडिया में बहुत है बाय द वे. चाइना एक तो पकड़ा है, वो बनाया दिया बारह गीगावाट का बनाया हुआ है। तो समझ लीजिए बम बम चाहिए, हाई पावर की बात करें, यहाँ किलोवाट मेगावाट में बात नहीं हो रही, यहाँ सीधे गीगावाट में बात करना है, क्योंकि आप बड़ा चीज़ जोड़ रहे हैं। और बहुत लंबा तार चाहिए, क्योंकि ये बोल रहे हैं आप मुंह ही नहीं खोल रहे हो पाँच सौ किलोमीटर से नीचे, आप लंबा मुंह खोलने वाले हो। इसे बोल रहे हैं टाइम जोन टपना है आपको, जितना टाइम जोन टप पाएंगे उतना भला होगा आपका। तो आपको बहुत लंबा तार चाहिए। फिर बोट्स चाहिए, ये तार को ऐसा नहीं है पॉकेट से निकाल के लगा दिए, इसके लिए सब खासतौर पे बोट्स बनाए जाते हैं। और जितना तार मोटा होगा आपका, तार क्यों मोटा होगा, अगर आप चाहते हो कि हम भेजते हैं ज़्यादा वोल्टेज के लिए तो इंसुलेशन आपका मोटा होना चाहिए। वोल्टेज का लिमिट इंसुलेशन से आता है। तो और रहा बात की हवा में आप लटका नहीं रहे हैं, समुद्र के नीचे डाल रहे हैं, तो वहाँ पे आपको ये हो जाएगा कि भैया उसका इंसुलेशन का दाम बहुत आता है। तो इंसुलेशन का दाम कैसे कम रखा जाए, वोल्टेज कम रखो। आप 500 केवी में भेजेंगे दाम कम आएगा इंसुलेशन का, कॉन्सिक्वेंस आपको बहुत मोटा कोर डालना होगा ताकि वो एम्प भेज सके। या आप ऐसा करो कि अभी भी मोटा कोर रखो, इंसुलेशन और मोटा कर दो ताकि एक केबल बहुत एनर्जी ले जा सके, यानी कि एक केबल आराम से आपका ऐसा बनाया जा सकता है, एक बार मतलब एक बड़ा शाफ्ट जो है वो आराम से आपका समझिए आठ गीगावाट तक ले जाया जा सकता है, क्योंकि कोर का डायमीटर मतलब समझिए पच्चीस स्क्वायर मिलीमीटर हो सकता है या उससे भी बड़ा हो सकता है, तीन तीस समझ लीजिए सेंटीमीटर स्क्वायर तक का बात हो रहा है, बड़ा केबल हो रहा है। और इंसुलेशन डिपेंड करेगा कितना आप केवी भेजना चाहते हैं, एट हंड्रेड केवी सबसे हाईएस्ट माना जाता है। उससे ऐसा नहीं कि फिजिक्स का लॉ है सबसे हाईएस्ट है जो रियल वर्ल्ड में, लेकिन वो, वो अबव लैंड है वो आपका अराउंड ट्वेल्व हंड्रेड केवी पे चलता है, एट हंड्रेड जनरली प्रैक्टिकल रहता है। तो केबल चाहिए, और जितना बड़ा आप रेटिंग केबल का बढ़ाते जाएंगे उतना उसको बेंडिंग रेडियस जो है लुच-पुच यानी बोट है बड़ा बोट हो जाएगा आपका, ताकि ये क्रेडल्स को संभाला जा सके। फिर आपको आरओवी चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि समुद्र में रख दिया जाता है। इस तरह के रोबोट्स आते हैं वो समुद्र में जाकर खोदते हैं पतला सा ट्रेंच, उस ट्रेंच में दफनाया जाता है, खुला नहीं रख देते हैं क्योंकि मछली खाने का कोशिश करेगा, और एक मछली एक दिन में कुछ नहीं कर सकता, लेकिन धीरे धीरे धीरे, और शार्क लोग ये सबका मैग्नेटो फील्ड जो बन जाता है उससे बहुत प्यार करने लगता है, तो शार्क ढप्पा मारता है, बार बार ढप्पा मारता है, इसीलिए हम लोग को दफना पड़ता है। शार्क बहुत सारे ऑप्टिकल लाइन को तबाह किया है, उसी से हम लोग को पता चला कि उसका मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट जो है शार्क को बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, ये टेस्टी है, तो ट्राई मारते रहता है। फिर आप समझिए अंडर वाटर सर्वेइंग भी आपको चाहिए, ऐसा नहीं कि कहीं पे भी बिछा दो। रहा बात आप ट्रेंच का इक्विपमेंट भेज रहे हो, पता चला वो अंडर माउंटेन रेंज में खुद का कोशिश किया नहीं काम करेगा ना, तो उसके पास पूरा अंडर वाटर सर्वेलेंस डेटा होना चाहिए, बिना उसके ये भगवान भरोसे हो जाता है। तो Engineering है, जितना भी चीज़ मैं इसमें बता रहा हूँ सब है, कॉन्ट्रैक्टर्स बैठे हुए हैं, कंपनी बैठी हुई है, मतलब आपके पास पैसा है, ये अभी किया जा सकता है। तो ये है Engineering.
तो समस्या क्या है? समस्या है लिमिट। लिमिट है जो हम लोग एक्चुअली उतना बनाते नहीं है। मतलब ये समझिए ये डिमांड जो है बहुत ताज़ा है। जैसे कि अगर आप बोल रहे हैं 2010 में ही कैलिफोर्निया को बोलते हैं, कैलिफोर्निया इतना बिजली बनाएगा, इतना सोलर से बिजली बनाएगा कि दिन में उसका एनर्जी प्रोडक्शन तीन घंटे के लिए ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि सोलर से ओवर प्रोडक्शन होने लगेगा। कोई नहीं मानता। ये कब हुआ? इस साल हुआ है 2023 में। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। हम लोग बहुत ज़्यादा रैपिड स्पीड से मतलब रिन्यूएबल का ग्रोथ होने लगा। क्यों बोले 2015 में कॉस्ट स्विच कर गया और जहाँ पे कस्टमर्स कूदने लगे, जैसे कि आप बोलोगे घर से क्या फ़र्क पड़ता है? घर से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर कई लाख घर कूदने लगे फ़र्क पड़ता है। दूसरी बात, इंटरप्राइज कूदने लगी सोलर सब में, क्योंकि उनको था कि भैया हमारा बिल बच रहा है, हम अभी भी ग्रिड पे चलेंगे, लेकिन ग्रिड से अगर हम लोग समझ लीजिए मार बिजली खा रहे हैं, वहाँ पे हमारा एटलीस्ट थर्टी परसेंट भी बच जाए, हमारा वो प्रॉफिट में जाएगा। तो लोग करने लगे। आर ओ आई जैसे जैसे प्लांट का बढ़ते चला गया, लोग और पे और सोलर लगाए और इंडस्ट्री कूदने लगी, जैसे चाहे सीमेंट प्लांट हो, चाहे आपका कोई भी, जितने भी जगह पे इंडस्ट्री कूदने लगी, धड़धड़ा के एनर्जी प्रोडक्शन बढ़ने लगा। तो ये तो अभी हुआ है, ये ताज़ा माल है। तो Problem है कि हम लोग इसके हिसाब से प्रोडक्शन नहीं किए थे, यानी कि जो अंडर सी केबल है ये वो उतना बनाते नहीं है, अंडर सी फाइबर केबल भी उतना नहीं बनाते और Undersea Power Cable तो अभी तक उतना बनता ही नहीं है। तो ये सीरियस समस्या बन गया है। यानी कि ये इतना है कि अभी बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए जा रहे हैं, चाहे वो यूके का हो चाहे ऑस्ट्रेलिया का हो, वो सब में ये हो रहा है कि जो प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं वो खरीदेंगे नहीं सामान, वो खुद की फैक्ट्री डालेंगे, उस फैक्ट्री से केबल बनवाएंगे, उस फैक्ट्री से बोट्स बनवाएंगे, क्योंकि ये समझ लीजिए जो पुराना डिज़ाइन है, समझ लीजिए ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले का डिज़ाइन है, वो सब बना नहीं है बहुत बम बम केबल के लिए, वो सब बना है पाँच सौ मेगावाट से लेकर बहुत हुआ तो एक गीगावाट या थोड़ा सा ज़्यादा उससे। हम लोग सोच रहे हैं कि आठ गीगावाट ले जाएंगे, दस गीगावाट ले जाएंगे, तो केबल उसके हिसाब से बड़ा हो जाएगा, केबल के हिसाब से क्रेडल और बड़ा हो जाएगा, क्रेडल के हिसाब से बोट और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो ये सब तो है ही नहीं, मतलब आप मार्केट में खरीद ही नहीं सकते। तो सारा ये बना कि सारे प्लानिंग में, प्रोसीजर में, सर्वेलेंस में, स्टडिंग में बहुत टाइम लगता है। तो वो सब टाइम में ये सबकी फैक्ट्री बनाओ और फैक्ट्री जैसे जैसे केबल बनाएगा उसी के साथ ये सब भी प्रोडक्शन करना पड़ेगा। तो ये हमारा अभी सबसे बड़ा लिमिट है कि आप किसी को पैसा दे भी दो तुरंत आपको नहीं मिलना, आप खरीद नहीं सकते हो। तो कुछ कुछ बड़े प्रोजेक्ट जो बना रहे हैं, जैसे यूके का आप एग्जांपल दें, उनका है भैया हमें अपना फैक्ट्री बनाना पड़ेगा, अपना बोट बनाना पड़ेगा, अपना आरओवी भी बनाना पड़ेगा। ये सब है, technology है, बस समझ लीजिए हमारा आउटपुट जो है बढ़ाना है। और एक सीरियस बात है, ये यूरोप में अभी हुआ रिसेंटली कि यूरोप का इंटरकनेक्ट है और वो सब इंटरकनेक्ट बहुत एनर्जी देता है, मतलब आराम से आपको समझ लीजिए एक गीगावाट दो गीगावाट इधर उधर करता है, तो उतनी बड़ी बात नहीं। लेकिन बात है कि यूरोप के लिए वो बड़ी बात है। और एक दो गीगावाट अगर बंद हो जाता है किसी कारण से, आपका कन्वर्टर उड़ गया या आपका केबल स्वाहा हो गया, होता है फिजिक्स का मतलब इम्पॉसिबिलिटी नहीं है, कभी कोई अंडर वाटर अर्थक्वेक आ जाए, वॉल्केनो की इरप्शन हो जाए या आपका कन्वर्टर स्टेशन में आग लग जाए, वो डाउन हो सकता है लिंक। अब बात है कि इतना ज़्यादा एनर्जी आप इधर उधर से ला रहे हैं, अगर डाउन हुआ तो आप लटक जाओगे। इसीलिए एक कनेक्शन पे नहीं चलना है कि आप दो जगह को जोड़ रहे हैं, एक कनेक्शन नहीं होना चाहिए, कई सारे इंटरकनेक्ट होने चाहिए जिसमें सब आ, मतलब अंडर लोड पे चल रहे हैं, यानी कि अपना कैपेसिटी का पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं चल रहे, थोड़ा सा लोड पे रखें ताकि अगर एक डाउन हो तब दूसरे से बैकअप कर लें।
वो हम लोग करना पड़ेगा, यानी कि इसका डिमांड और बढ़ जाएगा ताकि हम रिडंडेंसी रख सकें। ऐसा नहीं हो कि भैया ये मान लिया हम लोग इस देश से खरीद रहे हैं बिजली, बम बम है, किसी कारण से तार टूट गया, कुछ भी हो, क्यों इंसान का बनाया हुआ चीज़ भगवान का बनाया हुआ नहीं, गलत हो सकता है, टूट सकता है, खराब हो सकता है, फेल हो सकता है, कुछ भी हुआ, हम लोग भैया देसी लटक गया, वो नहीं हो, इसीलिए मल्टीपल होना चाहिए, एक के भरोसे नहीं चल सकते। और ये सब में सबसे बड़ा तकलीफ आता है बजट जो ये सबको पे कर सके, क्योंकि ये समय केबल का दाम काफ़ी हाई बताया जाता है। जनरली सबसे सस्ता केबल, सबसे सस्ता फ्री, ऑलमोस्ट फ्री है, चार सौ डॉलर पर फुट आता है, फ्री है वो केबल। बाकी सबका दाम मत गूगल कीजिएगा, जो ये सब में यूज़ होता है सबका दाम मत कीजिएगा। तो बोलेंगे केबल तो बहुत महंगा है, केबल सस्ता है सर, ये बोट का रेंटिंग बहुत महंगा है, आर ओ वी जो लगाएंगे वो और महंगा आएगा, और जितने क्रू चाहिए जो ये सबको कर सके वो सब बहुत महंगा आता है। तो यही हमारा लिमिट यही है कि हम लोग इसको अभी आया है मार्केट में तो हमारा पूरा इकोसिस्टम उसको कैप्चर नहीं करवा। जैसे होता है ना, ऑयल का डिमांड बढ़ता है तब जाके ऑयल के प्रोडक्शन प्लांट्स बनाए जाते हैं, फिर ऑयल रिफाइनरीज बनती है, फिर जाके आपका ऑयल डिमांड ये होता है, बैलेंस होता है। फिर मान लीजिए और डिमांड बढ़ता है तो और लगाए जाते हैं। हम लोग इसमें अब उस जगह पे आ गए, अच्छा और लगेगा और बनाने पड़ेंगे। तो वही समझिए लिमिट यही है कि प्रोडक्शन ही नहीं है इस टूल किट का, उतना आता है बनाना आता है, डिमांड नहीं थी उतना, और अब एक बहुत डिमांड आ रहा है। अब बात करते हैं इसमें सबसे खतरनाक बात, politics, physics, engineering, economics. Physics sorted है, Engineering में कोई दिक्कत नहीं है, इकोनॉमिक्स में बैंड बजेगा। इकोनॉमिक्स में बैंड बजेगा क्यों? क्योंकि Politics में। तो Politics में जैसे समझ लीजिए कि यहाँ पे आप दूसरे पे लीप ऑफ फेथ कर रहे हो। जैसे कि मान लीजिए यूके जो है डेनमार्क से लिंक जोड़ रहा है, वो शादी कर रहा है और मतलब 1.4 गीगावाट इधर उधर करेगा, 760 किलोमीटर के आसपास है, अ, मतलब 800 किलोमीटर मान ही लीजिए। तो 800 किलोमीटर का वो प्यार करने जा रहा है डेनमार्क से। अब डेनमार्क भरोसा कर रहा है यूके पे और यूके भरोसा कर रहा है डेनमार्क पे, दोनों एक दूसरे के भरोसे पे चल रहे हैं कि भैया डेनमार्क का दिन अलग टाइम पे होगा, यूके का अलग टाइम पे होगा, तो दोनों अपना पीक को इधर उधर करेंगे। और ये समझिए सारे डुअल साइडेड होते हैं, एक साइड पे नहीं चलता है कि हम प्रोड्यूस कर रहे हैं बेच रहे हैं, वैसा नहीं होता है, डुअल होता है, आगे पीछे होना चाहिए, क्योंकि बोले ना ऑफसेट रहता है सबके टाइम में। तो आपको भरोसा करना होगा कि हम आपके भरोसे पे इतना महंगा प्रोजेक्ट ले रहे हैं, इतना बड़ा प्रोडक्शन कर रहे हैं, इतना बड़ा डेट उठा रहे हैं, आप इसको ऑनर करोगे। इस मामले में यूरोपियन यूनियन सबसे आराम से चल रहा है, क्योंकि उनका एक जो इकोलॉजी है कि हाँ भाई इतने सारे देश हैं अच्छे से काम कर रहे हैं, धड़ धड़ अंदर के अंदर इंटरकनेक्ट बनाए जा रहे हैं, चाहे वो यूरोप हो, आ, मतलब समझ लीजिए कि आपका नेदरलैंड्स हो जाए, फ्रांस हो जाए, बहुत सारे बोल रहे हैं, बहुत सारे ऑलरेडी लगे हुए हैं, जिसमें नॉर्वे तक को जोड़ दिए हैं, वो है बहुत सारे वो लोग कर रहे हैं और सब बहुत स्पीड से बढ़ाए भी जा रहे हैं। कारण उनको समझ में आ गया है कि रिन्यूएबल्स पावर दे देता है, लेकिन जब देखो तब अपने मूड के हिसाब से देता है। उसका Solution यही है कि बांट दो सबका पावर प्लांट को as a collective super grid के तौर पर देखो, नेशनल ग्रिड नहीं, सुपर ग्रिड के तौर पर देखो। सुपर ग्रिड में हमेशा पावर रहेगा, जब भी भी चाहिए रहेगा। तो ईयू ये कर सकता है, उनको अपने अंदर में बढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है। Problem यह है कि अभी भी वो एक दो टाइम जोन ही कवर करते हैं, बहुत टाइम जोन नहीं कवर करते हैं, तो उनको थोड़ा बाहर आना पड़ेगा। अब बाहर आने में दिक्कत आ जाती है कि आप किस देश पे इतना भरोसा करते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए ये प्रोजेक्ट कर सकें।
तो ये थोड़ा सा आ, मतलब दिक्कत वाला था। थैंकफुली एक चीज़ अच्छा है कि अगर अच्छे से प्लानिंग की जाए, अच्छे से ओवर बजट ना हो, सब चीज़ ठीक ठाक रहे, तो आरओआई बहुत फास्ट होता है। ये सब मतलब यूरोपियन यूनियन जो बनाया गया है, इलेक्ट्रो लिंक हो जाए, नीमो लिंक हो जाए, ब्रिटनेड लिंक हो जाए, बहुत सारे लिंक्स हैं। एक ठो का नाम कोबरा रखा हुआ है क्या? हाँ, कोबरा केबल लिंक करके लिंक है। ये सारे लिंक बहुत जल्दी पेमेंट कर देते हैं, मतलब कुछ कुछ केसेस में एक दो साल के अंदर ही पेमेंट हो जाता है। आरओआई बहुत फास्ट है, तो वो तो बढ़िया बात है, लेकिन फिर भी एक्सपेंसिव है। जैसे कि अभी सबसे लंबा दूरी का जो मैंने देखा है वो देखा है सिंगापुर से ऑस्ट्रेलिया तक शादी करने जा रहे हैं, बहुत लंबा ही डालेंगे, तो मतलब इंडोनेशिया के पार से निकालेंगे। बहुत ज़्यादा पावर के बारे में बात हो रहा है। यहाँ पे टोटल टारगेट हो रहा है twenty gigawatt plus and minus इधर उधर। और भलिए सारे कनेक्शन जो बात कर रहा हूँ ये सब टू वे है, यानी कि बिजली आएगा भी जाएगा भी, क्योंकि दिन दोनों का अलग टाइम पे होगा ना, तो ये सोलर बनाएगा, इसको दे देगा भैया हमारा ओवर प्रोटेक्शन है, ये ले लेगा, इसका दिन होगा ये इधर भेजेगा। ऑब्वियसली बायस ये रहेगा कि यहीं से ज़्यादा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं रहेगा मान लीजिए इनको कभी हो कि हमें और चाहिए, वहाँ से डंप करना होता है। ये टू वे शादी है, अच्छे से टू वे शादी होनी चाहिए, ये इनको करना पड़ेगा। और ये डिस्प्रोपोर्शनेट technology, यानी कि अमीर देश धड़धड़ा के कर सकते हैं और गरीब देश लटक सकते हैं कि भैया हमारे पास तो उतना पैसा ही नहीं है कि हम इतना बड़ा इंटरकनेक्ट अफोर्ड कर सकें। जैसे कि ये यूके का दूसरा लिंक है जिसके और लंबा शादी करने पे चले हुए हैं, ये 3.6 गीगावाट करने का सोच रहे हैं, और इनका है कि भैया ऑलमोस्ट मराको या कहाँ तक जा रहे हैं, ऑलमोस्ट अफ्रीका को छूने जा रहे हैं, वो उतना दूर कर रहे हैं। और इनका फायदा होगा कि इनका रिन्यूएबल सोलर में 20 घंटे हो जाएंगे। क्यों बोले ना, दिन में हमेशा सूरज हमेशा रहता है धरती पे, बस आपको दूर तक जाना है। और इस तरह के आ, मतलब बहुत सारे और जगह पे कन्वर्टर प्लांट्स को ऐसा बनाने की कोशिश की जा रही है कि समुद्र में भी रख सकें, जो कि विंड फार्म के लिए बनाया ऑलरेडी जा रहा है। तो बहुत सारी technology का अब हो रहा है कि ये हम कर सकते हैं। लेकिन Politics एक सीरियस बात है कि अगर इंडिया और चाइना का अच्छा से शादी होता तो आराम से ऐसा कर सकते हैं कि इंडिया आराम से दो टाइम जोन इधर, चाइना तीन टाइम जोन उधर, आराम से हम लोग का सोलर अगर शादी करा दिया जाए, बम बम पावर होगा। या हमारा पाकिस्तान से अच्छा शादी रहता तो उधर से भी मतलब समझिए दो तीन घंटा हम लोग का जब शाम में एनर्जी कंजम्पशन भागता है, पाकिस्तान बोलता है हमारा दिन हो रहा है, लो भैया तुम एक्स्ट्रा का पचाओ, ऐसे ऐसे करके कर सकते थे। बट अनफॉर्चुनेटली दोनों तरफ से एक्स करे हुए हैं, क्या किया जाए, अच्छे अच्छे पार्टनर्स नहीं मिले, क्या करें, अफ्रीका में जाना पड़ेगा। अब अफ्रीका में जाओगे किसके पास? वेनेजुएला के पास जगह बहुत है, लेकिन वो जगह अच्छा नहीं है। और अगर आप साउथ अफ्रीका में जाते हो, उसका हालत अभी अच्छा नहीं, करप्शन उससे ही बैंड बजा हुआ है, तो हम लोग जाएं किसके पास? हम लोग सही में लटक गए, श्रीलंका के पास जाना पड़ेगा। अब वो भी उतना टाइम में ऑफसेट नहीं है। तो ये है Politics है इसमें। यूरोपियन यूनियन अपने अंदर तो बहुत तेज़ी से कर पा रहा है, लेकिन वहाँ से आगे जाना या मतलब कोई छोटे देश इतना बड़ा ढप्पा मारे कि भैया हम सिंगापुर से सीधे ऑस्ट्रेलिया तक शादी कर डालेंगे, देखिए आने वाले टाइम करके ये बोलो Politics का लेयर इसको हौच पौच कर देता है। ईयू के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, ईयू के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, ईयू के अंदर सब काम हो जाएगा, लेकिन जैसे ईयू से बाहर जाएंगे दिक्कत होगा। और बाकी सब बोल रहे हैं इतना दूर का ही डप्पा मार रहे हैं। देखिए Politics है इस चीज़ में, लेकिन ये समस्या सॉल्व कर देता है कि नहीं तो आपको बहुत एनर्जी स्टोरेज चाहिए अगर एक देश को एक देश से चला रहे हैं, और वो वेस्टेड हो जाता है। अगर आप दूसरे जगह पे डाल देते हैं तो फ़ायदा रहता है।
अभी बीच में चाइना पगला रहा था कि हम पूरे दुनिया कर देंगे, वो कर सकता है, इतना उसके पास लैंड स्पेस है कि वो कर सकता है। बस दिक्कत है कि सब देश बोल रहा है कि सर हम आपके भरोसे नहीं चलने वाले हैं, जिसके पास भी बुद्धि है सर आपके भरोसे नहीं चलेंगे। बोल रहे ना, यूके बोल रहे हैं कि भाई मोरक्को पे ज़्यादा भरोसा है, थारे पे भरोसा नहीं है। तो ये Politics वाला लेयर हो जाता है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन डिफरेंट टाइम जोन को ग्रिड से जोड़ने का क्या होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दूसरा शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना ना पसंद हुआ। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लेके मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए और आप फ्री हैं तो आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।